मेरे प्यारे साथियों, नमस्कार। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपसे एक हिंदुस्तानी नौजवान की कहानी सुनाने जा रहा हूं जो 100 साल पहले आईएएस बने थे। आईएएस को उस समय ICS कहा जाता था और इसका फुल फॉर्म होता था इंपीरियल सिविल सर्विस। तो आइए जानते हैं उनके आईएएस बनने की पूरी की पूरी प्रक्रिया और उनके जद्दोजहद को। साल है 1920, स्थान है इंग्लैंड और सुबह सुबह का वक्त है और जैसे ही सुबह मॉर्निंग पोस्ट नाम का अखबार ब्रिटेन के घरों में पहुंचता है, पूरी की पूरी दुनिया में तहलका छा जाता है। हालांकि अखबार बटा है इंग्लैंड के लंदन शहर में, लेकिन ये जो समाचार है पूरी दुनिया में आग की तरह फैलती है और समाचार छोटी सी थी और वह यह कि subhash chandra bose नाम का एक नौजवान न केवल ICS ही बना है बल्कि उसे चौथी रैंक मिली है। सच पूछिए तो यह खबर ब्रिटेन वासियों को अंदर से हिला देने वाली थी, क्योंकि जो ब्रिटेन था उस समय पूरी की पूरी दुनिया पर इसी बहाने राज्य करता था कि जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन के जो लोग हैं वो सुपीरियर हैं और भगवान ने, ईश्वर ने इनको यह दायित्व दिया है कि यह जो दुनिया के दूसरे देश हैं जो असभ्य हैं उन्हें सभ्य बनाए। और सच पूछे तो subhash chandra bose ने यह सफलता हासिल करके उनके इस विश्वास को, उनके इस दावे को खंडित कर दिया था। तो आइए जानते हैं कि आफ्टर ऑल subhash chandra bose ने कैसे इतनी बड़ी सफलता हासिल की और वह भी उस दौर में जबकि हिंदुस्तान पर ब्रिटेन का अधिकार था। तो आइए सिलसिलेवार इसे देखते हैं। दोस्तों, उस समय इंग्लिश जानना सबसे बड़ी, आप कह लीजिए, योग्यता हुआ करती थी ICS बनने की। और इस मायने में subhash chandra bose खुशकिस्मती थे कि उन्हें बहुत अच्छी अंग्रेजी आती थी, क्योंकि उनका जो परिवार था वो उच्च वर्गीय परिवार था। उनके पिता बहुत प्रसिद्ध वकील थे और सच पूछे तो उनके पूरे के पूरे घर का माहौल अंग्रेजी भाषी का ही था। वो अंग्रेजी मीडियम के स्कूल में पढ़े तो उनकी अंग्रेजी बहुत अच्छी थी। आप शायद आश्चर्य करेंगे यह सुनकर के कि उन्हें बंगला आती ही नहीं थी। आप सोच करके देखिए तो अंग्रेजी उनकी बहुत अच्छी थी। सेंटर केवल लंदन हुआ करता था ICS का, यानी कि आपको एग्जाम देने के लिए लंदन जाना है, तैयारी करने के लिए भी लंदन जाना है और इसके लिए लगभग लगभग उस समय दस हजार रुपयों की जरूरत हुआ करती थी। सौभाग्य की बात थी कि subhash chandra bose के पिता के पास यह भी था। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि जिन भौतिक स्थितियों की जरूरत होती थी वह तो subhash chandra bose के पास थी, लेकिन इसके साथ ही साथ एक बात और भी थी कि वो पढ़ने में बहुत अच्छे थे।
हाई स्कूल तक वो हमेशा टॉपर रहे। ग्रेजुएशन में यूनिवर्सिटी में उनकी सेकेंड पोजीशन आई। उन्होंने फिलॉसफी ऑनर्स से ग्रेजुएशन किया था। तो यानी कि उनके पास वो सारी बातें थी, वो सारी चीजें थी जो उस समय के आईएएस के बनने के लिए जरूरी होती हैं। लेकिन एक बात उनके पास नहीं थी कि कभी भी उनके दिमाग में यह ख्याल नहीं आया कि मुझे ICS भी बनना है, जबकि वो अपने सामने देख रहे थे कि वे हिंदुस्तानी जो ICS बन करके आए थे वो कितने रौब दाब का जीवन जी रहे थे। और उस समय किसी भी युवा का, आज की तरह आप कह लीजिए, ICS बनना एक सबसे बड़ा सपना हुआ करता था। लेकिन subhash chandra bose की आंखों में ये सपने नहीं थे, ये सपना पूरी तरह से नदारद था। एक बार की बात है कि जब वो कलकत्ता से अपने घर कटक लौटे तो उनके जो पिता हैं अपने बड़े बेटे से बात कर रहे थे और बात ये हो रही थी कि क्या सुभाष को लंदन भेज दिया जाए ICS बनने के लिए। उसी समय जब सुभाष पहुंचे तो उनके पिता ने कहा कि अगर तुम ICS बनना चाहते हो तो 24 घंटे के अंदर मुझे अपना निर्णय बताओ। न जाने क्या हुआ कि subhash chandra bose ने कुछ ही घंटे बाद कहा कि हाँ ठीक है, मैं लंदन जाना चाहता हूं, मैं ICS बनूंगा। तैयारी की गई, उनको लंदन भेज दिया गया और आप देखिए कि वहां अब क्या होता है। मुझे लगता है कि ये जानना बहुत जरूरी है और खासकर उनके लिए जो अभी IAS की तैयारी कर रहे हैं। सुभाष को एडमिशन लेने में 4 महीने की देरी हो गई थी, यानी कि सिर्फ 8 महीने का उनके पास वक्त था। पूरी की पूरी तैयारी करने के लिए 8 महीने का वक्त था। और मालूम है उन्हें सब्जेक्ट कितने पढ़ने थे? 9 सब्जेक्ट। और आपको सुनकर के बड़ा आश्चर्य होगा या यूं कह लीजिए मजा आएगा कि उस समय भी वही सब्जेक्ट हुआ करते थे जो लगभग लगभग आज हैं। क्या आप जानना चाहेंगे वो सब्जेक्ट कौन कौन से थे? एक था इंग्लिश कंपोजिशन, जिसे आप आज कंपलसरी इंग्लिश कह लीजिए। ज्योग्राफी पढ़नी होती थी, लेकिन ज्योग्राफी में सर्वेइंग और मैपिंग ये दो बहुत अनिवार्य थे और subhash chandra bose के लिए ये दोनों बिल्कुल नए थे। हिस्ट्री में उस समय यूरोप की हिस्ट्री पढ़नी होती थी और इंग्लैंड का भी इतिहास पढ़ना होता था, लेकिन इसके लिए फ्रेंच जानना जरूरी था और यह भी सुभाष के लिए बिल्कुल नया था कि वो फ्रेंच सीखे, फ्रेंच जाने। इकोनॉमिक्स पढ़ना होता था, इंग्लैंड का जो लॉ होता था वह पढ़ना होता था, इकोनॉमिक्स पढ़नी होती थी, संस्कृत पढ़ना होता था। ये सारे के सारे विषय उन्हें पढ़ने होते थे और उनके पास सिर्फ 8 महीने का वक्त था। subhash chandra bose ने अपनी आत्मकथा लिखी है the Indian pilgrims. Hindi में यह किताब आ चुकी है भारतीय तीर्थयात्री के नाम से। मैं तथ्य जो ले रहा हूं दोस्तों वो अफवाह नहीं है, सुनी सुनाई बातें नहीं है, उनके आत्मकथा में ही जो तथ्य मिले हैं मैं वही आपके सामने रख रहा हूं। आप यूं कह लीजिए कि मैं सुभाष की बातों को केवल अपनी जुबान के जरिए आप तक पहुंचा रहा हूं। 8 महीने का सिर्फ वक्त है। सुभाष ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि मैं इतना परेशान हो गया था कि मेरे सा-, सामने केवल लेक्चर अटेंड करने, घ-, आकर के तैयारी करनी, इसके सिवाय कुछ रह ही नहीं गया था। पढ़ना ही एक प्रकार से मेरा मनोरंजन बन चुका था।
उस समय मैंने कितनी मेहनत की है, शब्द हैं मैं क्या बताऊं, यानी कि शब्दातीत। लगातार वो इसी में लगे हुए, इसी में लगे हुए हैं। और फिर वो लिखते हैं कि मैं अपने सामने ही देख रहा था कि वहां सालों साल लोग तैयारी कर रहे हैं और सफल नहीं हो रहे हैं। तो सीधी सी बात है कि subhash chandra bose को इस बात की बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि ऐसी सिचुएशन में इतने कम समय में इतने सारे विषय हैं और मैं ICS बन जाऊंगा। चलिए दोस्तों, एक वह दिन भी आया जिस दिन एग्जाम की शुरुआत हुई और एक महीने तक यह परीक्षा चली। अब आप एक फिर दुर्भाग्य उनका देखिए, परीक्षाएं होती रही, वो देते रहे देते रहे। एक पेपर हुआ करता था जो मैंने इंग्लिश कंपोजिशन का नाम लिया, तो उसमें एक इंग्लिश का ऐसे होता था जिसे संस्कृत में ट्रांसलेट करना होता था। subhash chandra bose जी ने पूरा ट्रांसलेशन कर लिया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने पहले रफ वर्क किया था और जब अपने फेयर पन्नों पर उतारने लगे, इसी बीच में घंटी बजी और उनकी कॉपी छीन ली गई और डेढ़ सौ नंबर का यह जो प्रश्न है वो पूरी तरह छूट गया। और एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकलते ही उन्होंने अपने घर को सूचित कर दिया कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है क्योंकि मेरे पेपर खराब हुए। वो निश्चिंत हो गए कि अब तो परिणाम बिल्कुल सामने है, साफ है, सवाल ही नहीं उठता है कि मेरा सिलेक्शन होगा। एक दिन रात में उनके पास एक दोस्त का फोन आता है कि तुम ICS बन गए हो और तुम्हारी रैंक फोर्थ है। subhash chandra bose ने उसे मजाक समझा, लेकिन सुबह जैसे ही मॉर्निंग पोस्ट अखबार आया, subhash chandra bose देख करके चकित रह गए। ये सच था, जो उन्होंने यकीन नहीं किया था वह यकीन अब सच में एक ठोस सच्चाई में तब्दील हो चुका था। दोस्तों, ये जो subhash chandra bose को सफलता मिली है, हमें थोड़ा बहुत जानना चाहिए कि आखिर में उन्होंने ये सफलता हासिल कैसे की। क्या सच में उनके सामने जो सफलता का रास्ता था वो बिल्कुल आसान सा था? मेरी बातों को सुनने के बाद क्या आपको लगा कि नहीं उनके सामने कितने बड़े चैलेंजेस थे और उन सारे के सारे चैलेंजेस को सुभाष ने पार किया, उनका मुकाबला किया और बड़े संतुलन के साथ मुकाबला किया। आखिर ये सब कैसे हुआ? आखिर में उनमें ऐसी कौन सी क्वालिटी थी, उनकी मानसिक संरचना किस तरीके की थी कि वो ऐसा कर गए? और मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि ये एक व्यक्ति सुभाष की सफलता नहीं है, ये उस दौर में हिंदुस्तान की सफलता थी, और हिंदुस्तान की नहीं बल्कि उन सारे देशों की सफलता थी जो उस समय अंग्रेजों के गुलाम थे। इसलिए मैंने कहा कि पूरी दुनिया में इस खबर से सनसनी फैल गई थी और ब्रिटेन उदास हो गया था।
कैसे कर पाए? उनकी पूरी की पूरी ऑटोबायोग्राफी को पढ़ने के बाद मुझे दो गुण सबसे महत्वपूर्ण मालूम हुए हैं और वे मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, और खासकर इस पर्पस से रखने जा रहा हूं कि मुझे अभी भी लगता है कि किसी भी ऐसे युवा के लिए जो आईएएस की तैयारी कर रहा है, ये दोनों गुण बहुत ही मूलभूत गुण है, ये होने ही चाहिए। हालांकि जो मैं पहला गुण बताने जा रहा हूं वो जरूरी नहीं कि आपके अंदर हो, लेकिन अगर है भी तो उससे घबराने की बात नहीं है, उसको आप ओवरकम कर सकते हैं। अपने ऑटोबायोग्राफी की शुरुआत के पन्नों में ही subhash chandra bose जी ने एक बहुत ही चौंकाने वाला वाक्य लिखा है। सच पूछे तो इस वाक्य को पढ़ करके मैं कहीं ना कहीं अंदर से थोड़ा सा हिल भी गया था। उन्होंने लिखा है कि बचपन से ही मुझ में अपने आप को अनुपयोगी या यूं कह लीजिए कि अमहत्वपूर्ण मानने की भावना बहुत गहरे रूप से घर कर गई थी। इसे आप साइकोलॉजी की लैंग्वेज में इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स कह सकते हैं। Inferiority complex. Subhash Chandra Bose बहुत जबरदस्त रूप से इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स ग्रसित थे। मुझे मालूम है कि हम में से ज्यादातर लोग इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स से ग्रसित रहते हैं, क्योंकि हमारा समाज कुछ इस तरह का है, हमारी आर्थिक स्थितियां इस तरीके की हैं कि ज्यादातर हम इससे ग्रसित होते हैं। ये कभी भी हमारे विकास का बाधक नहीं होता है। सच पूछे तो जो सही मायने में इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स से ग्रसित रहते हैं वो फिर इसे उबरने के लिए कुछ ऐसा करते हैं कि मैं कुछ ऐसा कर जाऊं कि लोग मेरे उस उपलब्धि को देखें और इस इंफीरियॉरिटी को भूल जाएं। मुझे ऐसा लगता है व्यक्तिगत तौर पर, और जिस तरीके से subhash chandra bose ने उसमें बातें लिखी हैं कि उन्होंने यही किया, और शायद उन्होंने अचानक कुछ ही घंटों में जो निर्णय बता दिया कि नहीं मैं ICS बनूंगा, उसके पीछे उनकी इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स काम कर रही थी कि यदि मैं बन गया तो कम से कम मैं अपने बारे में ही जो सोच रहा हूं उससे तो मुझे मुक्ति मिल जाएगी, और उन्हें मुक्ति मिली। दूसरी बात, उन्होंने अपने बचपन की सारी बातें उसमें लिखी और खासकर ICS बनने तक की ही घटना का उन्होंने जिक्र किया है। उनकी एक बहुत बड़ी विशेषता थी कि वो जो भी काम करते थे उसमें पूरी तरह से लग जाते थे, उसमें फिर कोई समझौता नहीं करते थे। उन्होंने कई तरह के इस बीच में काम किए हैं, मतलब वो बहुत पढ़ाकू किस्म के नहीं थे कि रात दिन वो पढ़ ही पढ़ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। लेकिन हाँ, उनमें लगन थी। अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो फिर लग करके कर रहे हैं। मैं आपको एक छोटी सी घटना बताना चाहूंगा कि जब वो कैलकाटा से कटक लौट करके आए तो वहां तो स्कूल में बंगला भाषा सिखाई जा रही थी और इनको बंगला का ए बी सी डी नहीं आता था। तो फिर उन्हों-, उन्होंने सोचा कि अब मैं क्या करूंगा। सात महीने ही उनको मिले थे। सात महीने में उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बंगला भाषा सीख ली और न केवल स्कूल में ही टॉप किया बल्कि उस पेपर में भी टॉप किया।
क्या भाषा सच में सीखना इतना आसान होता है कि कोई सात महीने में सीख करके टॉप कर जाए? इसके पीछे कारण यही था कि वो जिसमें लग जाते थे उसमें लग जाते थे। कैलकटा में उन्होंने पढ़ाई की, हायर एजुकेशन भी कैलकटा से ली। वो बाकायदे अपने क्लास के मॉनिटर हुआ करते थे, लीडर हुआ करते थे। और जब वो अपने क्लास का नेतृत्व कर रहे होते थे तब फिर चाहे वो क्लास के टीचर हों, चाहे वो प्रिंसिपल ही क्यों ना हो, उनका विरोध करने में कभी भी पीछे नहीं हटे। और ये जानते हुए भी कि इससे मेरे एकेडमिक कैरियर को नुकसान पहुंच सकता है, और ऐसा हुआ भी। उन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया और साथ ही साथ ये लिख भी दिया गया कि इनको दूसरे किसी भी कॉलेज में एडमिशन नहीं दिया जाए, और तब तक उनका ग्रेजुएशन पूरा नहीं हुआ था। लेकिन चूंकि वो उनकी ड्यूटी थी तो उस ड्यूटी से पीछे हटने का कोई सवाल ही नहीं उठता था। इसके बाद वो सामाजिक कार्यों में लग गए, टीम बनाई और सामाजिक कार्यों में लग गए। और वहां भी पता लगा कि वो एक बहुत ही लीडर के रूप में इमर्ज हो रहे हैं, वहां भी वो पहले ही स्थान पर हैं। और इसके बाद उनको लगा कि ये सब फालतू की बातें हैं, आध्यात्मिकता में उनको कुछ रुचि होने लगी, अब लगा कि मोक्ष की प्राप्ति करनी चाहिए, तो उसके लिए भी वो निकल लिए। और वहां भी फिर उन्होंने फिलॉसफी की उनकी बैकग्राउंड थी, वहां भी उन्होंने कमाल कर दिया। यानी कि वो जहां जाते थे वहीं कमाल करते थे। अब आप उनके मस्तिष्क का विरोध देखिए, क्योंकि दोस्तों जैसे अगर मैं किसी चीज को बहुत ही ज्यादा चाहता हूं, शिद्दत के साथ चाहता हूं, तो सीधी सी बात है कि मैं उसके लिए कुछ भी करूंगा। लेकिन उसके बारे में आप क्या कहेंगे कि मैं चाहता तो नहीं हूं, मैं चाह नहीं रहा हूं, लेकिन उसमें पूरी तरह जुट गया हूं। आपको लगता है कि ये इतना आसान है? subhash chandra bose का ICS बनना इसी तरह का था। वो अंग्रेजों का विरोध करते थे, अंग्रेजों के पक्ष में नहीं थे। वो ICS का वैभवशाली जीवन नहीं जीना चाहते थे, वो इनको अट्रैक्ट नहीं करता था। और सोचिए कि फिर वो बनकर दिखाते हैं, जिसे आप चाह नहीं रहे हैं उसे पाने के लिए आप इतनी बुरी तरह से जुट जाते हैं। क्या ये आसान आपको नजर आता है? उन्होंने लिखा है कि जब ICS का रिजल्ट आया तो मुझे कोई खुशी नहीं हुई, क्योंकि मुझे अब उनकी नौकरी करनी थी जिनके लिए मेरे मन में बिल्कुल भी कोई प्रेम और श्रद्धा और सम्मान का भाव नहीं था। सोच करके देखिए। और नतीजा क्या निकला? नतीजा यह निकला कि सात महीने के बाद उन्होंने अपना त्यागपत्र भेज दिया, रिजाइन कर दिया। उन्हें समझाया जा रहा है, उनके पिता समझा रहे हैं, उनके बड़े भाई जिनको अपने पिता से भी ज्यादा बड़ा मानते थे वो समझा रहे हैं, अंग्रेज समझा रहे हैं। जब वो अपना रेजिग्नेशन देने के लिए इंग्लैंड ऑफिस पहुंचते हैं तो वहां जो ऑफिसर्स हुआ करते थे वो समझा रहे थे, लेकिन नो, डिसाइड कर लिया कि नहीं, मुझे नौकरी नहीं करनी। तो यहां मैं केवल बताना ये चाह रहा हूं कि जब आप इस तरह की साइकोलॉजी में होते हैं कि आप एक ऐसी चीज के लिए कोशिश में लगे हुए हैं जो आपको मिलने के बाद भी आपकी नहीं होनी है, सोच करके देखिए कि उसमें लगन पैदा कर पाना, उसमें डूबना कितना मुश्किल काम होता है। और subhash chandra bose ने यह जादू करके दिखाया। तो दोस्तों, ये थी subhash chandra bose के ICS बनने की दास्तान। और मुझे लगता है कि जब आप इसे ध्यान से सुनेंगे, इस पर ध्यान से विचार करेंगे, तो डेफिनेटली आपको भी अपनी तैयारी के लिए बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स मिलेंगे, एनर्जी के ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े मिलेंगे जो आपको IAS बनाने में बहुत ज़्यादा मददगार होंगे। अ, दोस्तों, यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हों तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अ, आप सबके लिए एक सूचना भी है दोस्तों कि अब हम लोग Instagram और टेलीग्राम पर भी आ गए हैं। आप हम लोगों को वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं और इनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए। अब मैं अपनी बात यहीं समाप्त करना चाहूँगा। नमस्कार।